हेलो दोस्तों, अगर आप हमारा ये वीडियो आप देख रहे हैं तो आप हमारे एक सवाल का उत्तर दीजिए। आपको अपने जीवन में सही तरीके से जीने के लिए कितना पैसा काफ़ी होगा? बताइए, सोच समझ कर बताइएगा। क्या एक करोड़ काफ़ी होगा? दस करोड़, पचास करोड़, सौ करोड़, हज़ार करोड़, इतना ही काफ़ी होगा या इससे भी ज़्यादा? अच्छा चलिए इससे भी बहुत ज़्यादा सोचते हैं, जो सोचा भी ना गया हो। यदि आपके पास दुनिया की सारी दौलत आ जाए तो काफ़ी रहेगा? हाँ, यह सही रहेगा। अगर अभी कुछ ही देर में आपके मोबाइल में एक मैसेज आए और आपको पता लगे कि दुनिया के सारे पैसे आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया गया है, लेकिन साथ ही साथ आपको पता लगे कि दुनिया के सभी लोगों ने अपने अकाउंट में से पैसे जीरो होने के कारण निराश होकर अपनी जान दे दी है और अब आप इस दुनिया में अकेले पूरे संसार की दौलत के मालिक हैं। अब तो आप दुनिया में अकेले सबसे अमीर व्यक्ति हैं। अब तो दुनिया के सभी महंगे से महंगा मोबाइल, सोना, हीरे, जवाहरात, बड़े से बड़ा मॉल, सभी बिल्डिंग, ज़मीन और टेस्टी खाना सब कुछ आपका ही होगा। यदि ऐसा हो जाए तो बताइए कि दुनिया का सभी पैसा जो आपके अकाउंट में है उसका आप क्या करेंगे? सोच कर बताइएगा, उसे कहाँ खर्च करेंगे? शायद अब आपको समझ में आ गया होगा कि अब वो पैसा आपके किसी काम का नहीं होगा। और साथ ही साथ आपने यह भी महसूस कर लिया होगा कि हमें पैसों की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, बल्कि हमें तो उन चीज़ों की ज़रूरत होती है जिन्हें हम पैसे से ख़रीदते हैं। जैसे कि पैसा खास नहीं होता है, खास तो वह होता है जो आप पैसे से ख़रीदते हैं और उसे इस्तेमाल करते हैं। अब अगर आपके अकाउंट में आए पैसे को हटा दिया जाए, अब भी आपके पास दुनिया में हर चीज़ मौजूद है। क्या आप उनका प्रयोग करेंगे? जी हाँ, बिल्कुल करेंगे। अब तो जो चाहे खाएंगे, जो चाहे पहनेंगे, पूरे शरीर को सोने से लाद लेंगे। अब तो यह भी इस्तेमाल करेंगे, अब तो वो भी इस्तेमाल करेंगे। लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न यह आता है कि किसी भी चीज़ को आप कितना इस्तेमाल करेंगे, किन किन चीज़ों का आप उपयोग करेंगे, पूरी लाइफ में आप किस किस चीज़ों को कितना उपयोग कर सकते हैं। यानी अब बात आती है कि आप कौन सी चीज़ें कितनी मात्रा में प्रयोग करते हैं या करना चाहते हैं या कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, यदि आपको खाने में छोले चावल पसंद है तो आप उसे कितना खा सकते हैं? जाहिर सी बात है, आप उतना ही खाएंगे जितने में आपका पेट भर जाए। यहाँ मैं आपको बता दूं कि आप भी यह छोले चावल भर पेट से ज़्यादा नहीं खाएंगे और यदि दुनिया में सबसे अमीर व्यक्ति को खिलाया जाए तो भी वो भर पेट से ज़्यादा नहीं खा पाएंगे। कुल मिलाकर मैं यहाँ यह बताना चाहता हूँ कि दुनिया का कोई भी व्यक्ति किसी भी चीज़ को अपनी ज़रूरत से ज़्यादा उपयोग नहीं कर सकता है, चाहे उसके पास कितना भी पैसा हो, चाहे वो कितने भी पैसे कमाता हो। अगर आपके ज़रूरत से ज़्यादा है तो वो आपका किसी काम का नहीं आता है।
क्योंकि आप उसका कभी उपयोग कर ही नहीं पाएंगे। लेकिन बस यहाँ यह हो सकता है कि दुनिया के लोगों की ज़रूरतों में थोड़ा बहुत अंतर हो, लेकिन कोई विशेष व्यक्ति अपनी ज़रूरतों से ज़्यादा तो ना खा सकते हैं, ना ही पहन सकते हैं और ना ही ज़रूरत से ज़्यादा जगहों में रह सकते हैं। मुझे लगता है कि आपको बात समझ में आ गई होगी। अब आपको जीवन में उतने ही पैसे की ज़रूरत है जितने पैसे में आप चीज़ें को खरीद सकते हैं। यह अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग हो सकता है। अब आप मुझे सही लगभग में बता सकते हैं कि आपको जीवन में कितनी दौलत की ज़रूरत है। बिल्कुल अब आप कैलकुलेशन आसानी से कर सकते हैं। यह बात क्लियर हो गई है कि हम अपने जीवन में ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो अब पैसों के लिए पूरी दुनिया में चूहा दौड़ क्यों है? करोड़ों लोग ज़रूरत से ज़्यादा पैसे कमाने की इच्छा रखते हैं, जबकि सबको पता है कि जबकि लोग अपने पेट में ज़रूरत से ज़्यादा नहीं भर सकते हैं, लोग अपनी ज़रूरत से ज़्यादा कपड़े नहीं पहन सकते हैं, लोग अपनी ज़रूरत से ज़्यादा जगह में नहीं रह सकते हैं, लोग अपनी ज़रूरत से ज़्यादा दुनिया की कोई भी चीज़ उपयोग नहीं कर सकते हैं। जब इतना सब लोग जानते हैं तो ज़रूरत से ज़्यादा दौलत कमाने की चूहा दौड़ में क्यों लगे हुए हैं, जबकि अपनी इस इच्छा के लिए वह अपनी बहुत सी चीज़ों को खोते जा रहे हैं। क्या है वह चीज़ें, आइए जानते हैं। हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा वैल्यू किस चीज़ की है? पैसों की, ज़रूरत की वस्तुओं की, या रिश्तों या परिवारों की? सोच कर बताइएगा। जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि यदि आपके अकाउंट में दुनिया की पूरी दौलत आ जाए लेकिन इस दुनिया में कोई ना रहे तो पूरी दुनिया की चीज़ें भी आपकी होगी। अगर ऐसी स्थिति हो जाए तो यह क्लियर तो हो चुका है कि अब आपके अकाउंट का पैसा आपके किसी काम का नहीं होगा, लेकिन दुनिया की हर चीज़ें को आप उपयोग कर पाओगे, लेकिन वो भी ज़रूरत से ज़्यादा नहीं कर पाओगे। इसके अतिरिक्त एक काम और होगा कि आप बहुत जल्दी मर जाओगे। क्यों भाई, क्यों जल्दी क्यों मर जाएंगे? अरे भाई, आपने सुना होगा कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, समाज के बिना हम नहीं रह सकते। लेकिन पूरे समाज को तो हम अपना नहीं बना लेते हैं, लेकिन समाज के कुछ लोग आपके लिए खास होते हैं जिनसे आप रिलेशनशिप बनाते हैं। अधिकतर लोगों के लिए रिश्तों में खास कुछ नहीं हो सकता। रिश्ते हमारे लिए सबसे वैल्यूएबल चीज़ है, लेकिन मेरे हिसाब से रिश्तों में ज़्यादा मूल्यवान एक चीज़ और भी है, और वो है स्वास्थ्य। यानी शरीर सही नहीं है तो कुछ भी सही नहीं होगा। यह सभी मानते हैं, लेकिन फिर भी अपने रिश्तों और हेल्थ को दांव पर लगाकर दौलत इकट्ठा करने में लगे रहते हैं, वो भी ज़रूरत से ज़्यादा, जिसकी कोई लिमिट नहीं होती है। दौलत कमाने में लगे हुए हैं, बस वो दौलत कमाने में ही लगे हुए हैं।
आइए हम जानते हैं ज़रूरत से ज़्यादा पैसों के लिए हम क्या खो रहे हैं। स्टेप वन, आजकल लोग सुबह जल्दी घर से निकल जाते हैं और रात को देर से घर आते हैं। वो ऐसा क्यों करते हैं? अधिक पैसा कमाने के लिए। अधिक देर घर से बाहर रहना पड़ता है भाई, लेकिन अपनी वो फैमिली के साथ बिताने वाले गोल्डन टाइम को खोते जा रहा है। स्टेप टू, लोग अपने दोस्तों तक की शादी में नहीं जा पाते हैं क्योंकि नौकरी से छुट्टी लेकर जाएंगे तो पैसे कट जाएंगे या लोग के पास टाइम ही नहीं रहता है। इस कारण लोग दोस्तों के साथ जो जीवन भर का सुखद अनुभव मिलता है उसे वो खो देते हैं। स्टेप थ्री, एक्सरसाइज करने की बात आए तो ना भैया ना, टाइम ही नहीं है। कसरत का तो रिजल्ट क्या होता है, जितना पैसा एक्स्ट्रा कमाते हैं उससे ज़्यादा तो बीमारी शरीर में लग जाती है, वो भी ज़िंदगी भर के लिए। स्टेप फोर, लोग बच्चे पैदा करते हैं क्यों? ताकि बुढ़ापे में हमारा वो सहारा बन सके। लेकिन आजकल तो लड़की हो या लड़का, समय आने पर जॉब करने तो शहर से बाहर चले जाते हैं या फिर पैसा कमाने में इतना बिजी रहते हैं कि टाइम ही नहीं देने पाता है अपने माता पिता के लिए। स्टेप फाइव, ना दिन का सुकून है और ना रात में चैन की नींद, क्योंकि चूहा दौड़ में भागना है, नहीं तो अपने पड़ोसी से पीछे रह जाएंगे। चलो एक दिन आगे निकल भी गए तो केवल पैसे में तो आगे निकलोगे, जबकि यह नहीं पता कि दोस्त, रिश्ते, परिवार, हेल्थ सब कुछ पीछे छूट चुका होगा। जब यह सब पीछे छूट जाएगा तो पैसे किसके लिए और क्यों कमाएं? इसलिए सबसे पहले यह जान लें कि आपको अपने जीवन में कितनी दौलत की ज़रूरत है। यह पता करने के बाद उसे 80 से डिवाइड कर लें, क्योंकि 80 साल से ज़्यादा आजकल कोई नहीं जी पाएगा। फिर उसे 12 से डिवाइड करके महीने की इनकम जान लें और उसी के हिसाब से स्मार्ट वर्क करें और पैसा कमाएं। पैसे के लिए चूहा दौड़ में ना भागें, इसका कोई अंत नहीं है। रिश्तों और परिवारों को समय दें, वो आपका बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। दोस्तों के साथ चाय पीने का समय निकालें, समय पर दोस्त ही काम आते हैं। और हाँ, शरीर पर तो सबसे ज़्यादा ध्यान दें, क्योंकि यह गया तो पैसा, दुनिया, रिश्ता, दोस्त, वस्तु किसी भी काम की नहीं रहती। क्योंकि बड़ी बीमारी लगने पर लोग साथ दे सकते हैं, लेकिन दर्द खुद को ही सहन करना पड़ता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और।